ओम सायराम, मेरे प्यारे बच्चे, जब भी तुम परेशानी में दूबा हुआ खुद को पाओ, जब सारी योजना विफल होती दिखाई दे, याद रखना तुम्हारे बाबा तयार है, वो बोज जो तुम्हें तोड रहा है, उसे बाटने के लिए तयार है, इसलिए पूरे भरोसे के साथ उस बोज को जाने दो, अपने बाबा को एक सुगम रास्ता बनाने दो, जो प्रकाश और उन्नती की और जाता हूँ, अपने उद्देश तक पहुँचने के लिए, हिम्मत से भरा पहला कदम उठाओ, मुझे सिर्फ इतना ही चाहिए, रुकावटे हट जाएंगी, रास्ते सुलग जाएंगे, तुम्हारा आत्म विश्वास, तुम्हारी भक्ती जितना ही मजबूत होता जाएगा, जहाँ भक्ती होती है, वहाँ सवाल और चर्चा नहीं होती, एक आस्था होती है, जो दिव्य और अटूट होती है, प्यार और समर्पन होता है, तुम प्रे रखो, तुम कितने ही लोगों के लिए आश्वासन हो, ध्रिड़ रहो, सब सुलज जाएगा, मुझे पता है, तुम मुझ पर भरोसा करते हो, मुझे ये भी पता है, कि मैं बहुत माइने रखता हूँ तुम्हारे लिए, तुम भी मेरे लिए अती महत्व पूर्ण हो, मैं चाहूंगा कि तुम मुझ पर और भरोसा करो, अपनी हर चिन्ता, भै, घबराहट को मुझ पर छोड़ दो, हिम्मती बनो और खुश रहो, एक ही बात को लेकर, कितना खुद को परिशान करोगे, तुम्हारा काम यहां से, बिना खास परिश्रम के, अपने आप पूरा हो जाएगा, एक पल में ही तुम अपने विचार बदल सकते हो, और उसी शण तुम अपना जीवन भी बदल दोगे, अपने भविश्य को तुम खुद साकार कर सकते हो, तुम सम्रिद्ध हो, तुम्हारा परिवार मेरा परिवार भी है, तुम्हारे लिए सब शुब है, सब शुब ही होगा, अपने साई के लिए एक बार फिर मुस्कुरा दो, तुम्हारी हर एक मुस्कान मुझे बेहद पसंद है, जैसा है रा